Hlw friends, तो भाई BSc second semester chemistry, ठीक है, unit 1 हम लोग देख रहे थे Chemistry of Carbohydrates, मतलब कार्बोहाइड्रेट का रासायन, जिसमें आज हम बात करने वाले conversion of aldohexose into aldopentose और रफ संश्लेषण, रफ संश्लेषण के बारे में। ठीक है, रफ सिंथेसिस क्या होता है उसके बारे में बहुत आसानी से हम लोग समझेंगे। देख सकते हो ये आपका पूरा रफ सिंथेसिस है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस पर आपको करना क्या है कि मतलब Aldohexose se Aldopentose में जाना है। ठीक है, Aldohexose का मतलब क्या होता है, मतलब छः कार्बन वाले कार्बोहाइड्रेट से पाँच में। देखो कह रहा है उच्च एल्डोज को निम्नतर एल्डोज में रफ संश्लेषण द्वारा परिवर्तित किया जाता है। उच्चतर मतलब कि हायर एल्डोज कह सकते हो, निम्नतर से लोअर समझ सकते हो। ठीक है, तो उच्चतर जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मान लो छः कार्बन वाले को हम लोग पाँच पे पाँच कार्बन वाले आपके एल्डोज में ले जाएं। तो सबसे पहले बात करें एल्डोज क्या होता है, आपके माइंड में आ रहा होगा एल्डोज क्या होता है। तो देखो इसके पहले वाले video में हम बात कर चुके हैं, अभी बेसिक समझ लो थोड़ा सा। एल्डोज ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसपे एल्डिहाइड ग्रुप हो, जैसे एग्जांपल के तौर पर glucose C H O, C H O H का होल फोर और आपका C H two O H, ये आपका ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है। और इसका दूसरा नाम होता है Aldohexose. छः कार्बन है, गिन लो छः कार्बन, इसलिए इसका नाम हेक्स लगा है, Aldohexose. ठीक है, एल्डोज का मतलब समझ गए, ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसपे एल्डिहाइड ग्रुप हो। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ग्लूकोज Aldohexose हो गया, इस पे कार्बन की संख्या जो है छः है। ठीक है, अब जो ये आपका रफ संश्लेषण है ये क्या करता है, उच्चतर एल्डोज को निम्नतर एल्डोज में परिवर्तित करता है। मतलब कि यहाँ पे हम छः कार्बन को पाँच कार्बन में परिवर्तित करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, यही होगा आपका रफ संश्लेषण, उच्चतर एल्डोज को निम्नतर एल्डोज में परिवर्तन। ठीक है, तो ये कुछ स्टेप में ये वाली अपक्रिया होगी आपका। ठीक है, उस स्टेप्स को भी अभी हम देखेंगे। ठीक है, अभी ये बात समझ लो कि Aldohexose अर्थात छः कार्बन को हम लोग किसने Aldopentose अर्थात पाँच कार्बन पे परिवर्तित करने वाले हैं। ठीक है, अभी आपको बहुत ही आसानी से दिखाएंगे। तो देखो बात करते हैं इसको, आपका देखो कुछ स्टेप पे अपक्रिया होगी। पहला स्टेप कह रहा है ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करके ग्लूकोनिक एसिड बनाते हैं। सबसे पहले आपको ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करना है और ग्लूकोनिक एसिड को बना लेना है। ठीक है, तो देखो ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है, इसी से हमें ग्लूकोनिक एसिड बनाना है, इसका ऑक्सीडेशन करके अभी बताएंगे आपको, अभी थ्योरी केवल समझ लो। फिर क्या करना है, ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट बनाकर फेरस सल्फेट की उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड से ऑक्सीकृत किया जाता है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का अणु निकल जाता है और एरेबिनोज निम्नतर एल्डोज अर्थात लोअर एल्डोज बन जाता है। यही आपका रफ सिंथेसिस। ठीक है, तो देखो एग्जाम्पल के तौर पर वही हम ले रहे हैं आपका Aldohexose अर्थात ग्लूकोज को। ठीक है, C H O C H O H का होल फोर और C H two O H, किसका फॉर्मूला है भैया ये, इसे हम लोग कहते हैं ग्लूकोज या आप कह सकते हो Aldohexose. ठीक है, तो देखो यही है आपका Aldohexose। अब इस ग्लूकोज से हमें देखो पहले का आ गया, पहला नंबर पॉइंट पढ़ो, कह रहा है ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करके ग्लूकोनिक एसिड बनाते हैं। तो सिंपल भैया ग्लूकोज लिया, इसका ऑक्सीडेशन कर देते हैं किस पे, आपका ब्रोमीन और जल पे। ठीक है, बी are to और एच टू ओ पे इसका ऑक्सीडेशन कर देते हैं, जिससे आपका यहाँ ग्लूकोनिक एसिड बनेगा। देखो ये एच ओ जो है यहाँ पे एक ऑक्सीजन ये वाला, एक ऑक्सीजन ये ऑक्सीकरण का और हाइड्रोजन, बस इतना लगा दो, सी एच ओ की जगह सी डबल ओ एच कर दो, ठीक है, यही हो जाएगा ग्लूकोनिक एसिड का formula, C H O H का होल फोर और C H two O H. ये आपका किसका फॉर्मूला हो गया, ग्लूकोनिक एसिड का, ठीक है, ग्लूकोनिक एसिड का फॉर्मूला हो गया। आसानी से हमने Aldohexose अर्थात ग्लूकोज से ऑक्सीकरण करके ग्लूकोनिक एसिड को बना लिया, ठीक है। तो इतना तो आसानी से कर लोगे यार, एकदम आसान है, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट था। अब दूसरा पॉइंट देखो, पहले कहा गया देखो कि ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करके ग्लूकोनिक एसिड बनाते हैं। दूसरा पॉइंट है ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट बनाते हैं। तो देखो इसकी क्रिया हम लोग कर देते हैं कैल्शियम कार्बोनेट से, जिसका कैल्शियम साल्ट अर्थात कैल्शियम लवण बन जाए। तो बहुत आसान है क्रिया। देखो सी डबल ओ ऐसे ही लिख देना, हाइड्रोजन यहाँ से हटा देना और लिख देना यही आपका सी, ठीक है, सी डबल ओ सी, और जो है वो पूरा सेम लिख दो, सी एच ओ एच का होल फोर और C H two O H, ठीक है। मतलब कि केवल वहाँ से हाइड्रोजन हटा के हमने कार्बन को लगा दिया, ठीक है। देख सकते हो आपका यहाँ पर से वही हाइड्रोजन आपका मतलब वहाँ से हट जाएगा और कैल्शियम आपका लग जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सी आपका कैल्शियम लग जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, calcium salt of gluconic acid. किसका कैल्शियम साल्ट है भैया, ग्लूकोनिक एसिड का, मतलब सी डबल ओ सी ए, ठीक है। तो आसानी से calcium salt of gluconic acid आप बना सकते हो, ठीक है। तो पहले ग्लूकोज था, उसका ऑक्सीडेशन किया ग्लूकोनिक एसिड, फिर कैल्शियम कार्बोनेट से किया, कैल्शियम आपका सी डबल ओ सी लग गया, ठीक है। तो देखो आप क्या करना है, जब कैल्शियम साल्ट बन जाएगा तो इसकी फेरस सल्फेट की उपस्थिति में हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया करनी है, ठीक है। तो देखो करते हैं क्रिया आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड से और किसकी, फेरस सल्फेट की उपस्थिति में, ठीक है। जब इससे क्रिया करोगे तब क्या होगा आपका, देखो यहाँ पे ये जो सी डबल ओ है, ठीक है, ये आपका बाहर निकल जाएगा और यहाँ से जल भी आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अभी बताएंगे कहाँ से निकलेगा। तो देखो ये आपका यहाँ पे सी एच ओ, यहाँ पे आपका बनेगा सी एच ओ एच का होल थ्राइज, आपका यहाँ पे थ्राइज होगा। देखो यहाँ पे मतलब तीन लगेगा, थ्राइज का मतलब थ्री और C H two O H, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे जो फोर था अब वो थ्री पे परिवर्तित हो जाएगा, क्योंकि हमें भैया तीन कार्बन वाला, सॉरी भाई पांच कार्बन वाला बनाना है ना, एराबिनोज, ये पांच कार्बन वाला बना है। अभी और थोड़ा समझेंगे, अभी इतना समझ लो, छः कार्बन से हम लोग पांच कार्बन पे आए हैं। ये आपका calcium salt of gluconic acid था, हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया कर दी। देखो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, देखो सी एच ओ एच का होल फोर जो था इसको ऐसे लिख सकते हो आप। जब इसका हमने हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया की तो यहाँ से ये सी ओ टू बाहर निकल गया और आपका जल का अणु बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो आपका बनेगा क्या, आपका यही देखो सी एच ओ, जब कार्बन डाइऑक्साइड और जल का अणु बाहर निकलेगा तो C H O, C H O H का होल थ्राइज हो जाएगा, जो फोर था यहाँ पे थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो पांच कार्बन आराम से आप बना सकते हो एराबिनोज या कह सकते हो Aldopentose, ठीक है। तो देख सकते हो पूरा हमने फिर से लिख दिया अच्छे से। आपका ग्लूकोज है, इसकी ब्रोमीन जल से क्रिया, ग्लूकोनिक एसिड कैल्शियम कार्बोनेट से क्रिया, calcium salt of gluconic acid, फिर calcium salt of gluconic acid का हाइड्रोजन पेरोक्साइड और फेरस सल्फेट, या आप एफ ई टू प्लस भी लिख सकते हो, ठीक है।
से क्रिया करने पर आपका एराबिनोज Aldopentose बन जाता है। आसानी से छः कार्बन वाले से पाँच कार्बन पे आप जा सकते हो, ठीक है। तो इन बस आपका यहाँ पे क्या है, हायर एल्डोज को लोअर एल्डोज में परिवर्तित करता है रफ संश्लेषण, और इस ये कुछ स्टेप पे ये क्रिया होती है, ठीक है, वो स्टेप भी हमने सीखे। आपका इसमें Aldohexose se Aldopentose बनता है, स्टेप भी देख सकते हो। ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन किया, ग्लूकोनिक एसिड बना, फिर ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट बनाकर, देखो ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट बनाकर फेरस सल्फेट की उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड से ऑक्सीडेट किया, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का अणु निकल गया और निम्नतर एल्डोज एराबिनोज बन गया, ठीक है। आसानी से भैया आप बना सकते हो, ये पूरी इसकी क्रियाविधि है, ठीक है। ग्लूकोनिक एसिड्स, कैल्शियम साल्ट और फिर आपका एराबिनोज। तो आपने क्या बनाया, छः कार्बन वाले कार्बोहाइड्रेट से पाँच कार्बन वाले, या छः कार्बन वाले एल्डोज से पाँच कार्बन वाले एल्डोज में पहुंच गए, ठीक है। एकदम आसान अब किया थी, बहुत ही अच्छे से समझा भी हमने, ठीक है। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। सारे वीडियो और भी देख लेना चैनल पे।